सबसे पहले आएगा इस पेस बेस्ट इंटरनेट इस पेस एक्स जो की युनाइटेट स्टेट्स अफ अमेरिका की एक प्राइवेट कंपनी है इन्होंने एक क्लेस्टर आफ सेटलाइट लाँज की थी करीब 60 इसमाल सेटलाइट्स लाँज की थी लो अर्थ आर्बिट में जिससे ये क्या कर सकते थे इंटरनेट प्रोवाइट कर सकते थे वाइड एरिया में इस प्रोजेक्ट का नाम है दे स्टार लिंग प्रोजेक्ट स्टार लिंग नेटवर्क इसको कहा जाता है और राल अच्छे ये हैं कि 42,000 के करीब सेटलाइट टो प्रोजेक्ट सेटलाइट के आनंद ले पाते हैं उसी तरीके से इंटरनेट भी ही अगर हम डिस के त्रू लेने लगेंगे तो कहीं भी हम रहें तो हम इंटरनेट कहीं भी हम उससे आसानी से कनेक्ट हो सकते हैं अपोडिबिलिटी भी इसकी बढ़ जाती है शुरुवात में तो थोड़ा इवन लग भी सकता है इंवेस्ट्मेंट सट्लाइट वगरा भेजने में लेकिन बाद में क्या होगा कि एक पर इस पेस में स्टेबलिस्ट हो जाएंगे तो ग्राउंड लेवल पे हमें बस रेसीवर ही लगाने हैं एक्स्ट्रा कोई कॉस्ट नहीं आगा जैसे माल लीजिए इस महले से दूसरे महले तक हमें इंटरनेट में पहुचाना होता है तो उनको एक्स्ट्रा वायर राउटर अगर लगाने पड़ते हैं स्विच वगर अलगानी पड़ती हैं तो वह सारी कॉस्ट यहां पर खतम हो जाएंगे अवलेबिल्टी 24-7 अवलेबिल्टी होगी ग्राउंड से सक लिने दना है नहीं इंटरनेट आफ तिंग्स भी रिवलेशनाइज हो जाएंगी क्योंकि माल लिजे इंटरनेट आफ तिंग्स में क्या आ रही है आटो नामसकार सारी खुद से चलने वाली से ड्राइबिंग कार सारी है तो यह कार अगर माल लिजे कोई ड्राइब करके रिमोट ले जाना चाहता है तो वहां पर कैसे वह इंटरनेट का इस्तमाल करेगा तो जाएट ज जाते हैं तो उसका ही बार इल्यूजन जो है यह क्रिएट करती है सेटलाइट की वह इक स्टार के फार्म हैं तो हमारे नाइट इसकाई जो है उनमें एक्स्ट्रा लाइट का यह सोर्स हो जाती है सेटलाइट तो यह भी एक तरीके का लाइट पिरिशन क्रेट करती हैं अरी line up site को भी abstract कर सकती है हम जहां वाली जरत के surface से space को देख पा रहे है इदर रेर सारी satellites हो जाएंगी तो हम उस तरीके से अब space को नहीं देख पाएंगे भीच में रेर सारी satellites आ जाएंगी तो अब देखिए आपर कुछ इन्होंने comparison किये है earlier system और star link में तो अभी तक जो स्पेस इंटरनेट होता था यनि सेटलाइट बेस्ट इंटरनेट होता था उसकी जो सेटलाइट होती थी जियो इस्टेशनरी आर्बिट यानि की करीब 36000 किलो मीटर के आसपास की उचाई पर छोड़ी जाती थी यह वाली जो इस्टार लिंक है यह लो अर्थ सेटलाइट होंगी जो कि 3550 किलो मीटर से 1200 किलो मीटर के बीच की हाइट में होती है ताइम लाइग और लेंटेंसे जाहिड से बात है कि यह बहुत दूर है तो इसमें लेंटेंसी काफी अ ढम जोता है क्रिफवी का उन्तार होता है यह जो लो अर्थ वाली आर्बिट होती है वह बहुत तेजी चक्कर लगाती रहती है कोई सेटलाइट है ये हो सकता है कि हर दो घंटे पे ये एक बार इस पॉइंट के ऊपर आए तो ये उतने ही दूर का कवरेज करेगा है वन थर्ट से कम कवरेज होता है क्योंकि इसकी उचाही कम होती है तो इसलिए में धेड़ सारे जाउन लिंक इनकी हो सकती हाइट कम होनी की वज़े से और यहाँ पर लैक जो है काफी कम है तो इस तरीके से यह वाला जो इंटरनेट है काफी फूट पूल होगा और एक नया एकनामिक्स क्रेट कर देगा इंटरनेट के छेत्र में सेटलाइट इंटरनेट का ही है यह हर कोई जानता है in flight wi-fi पहले क्या था जब आप plane में जाते थे तो plane को start करने से पहले यह नि कि take off करने से पहले pilot announce करता था कि आप अपने phone को या तो air plane mode में डाल दीजिए या तो switch off कर दीजिए जिससे हमारा wifi बंद हो जाता था क्योंकि ऐसा था wifi या जो telecom के हमारे phone के जो frequencies होती है वो कई बार plane के communication के frequency चे overlap कर सकती थी और जिससे communication में glitch या बाधा create हो सकती थी तो इसलिए phone को या तो airplane mode में डाल दिया जाता है या तो shutdown करा जिया जाता है लेकिन अब system आ रहा है in flight wi-fi का in flight wi-fi जो है वो government ने उसकी मंजूरी दे दी है एक नया notification इसु किया था कि किस तरीके से हमारे country में planes जो है वो in flight wi-fi का इस्तमाल करेंगे in flight wi-fi के लिए जो है वो क्या करेंगा main captain होगा वो authority होगा वो कब आन करना in flight wi-fi को कब off करना है यह निरधारित करेंगा जब flight जो है वो take off के time में होगी या landing के time में होगी जब उठ रही होगी जमीन से या वापस जमीन पे आ रही होगी उस समय के के अलावा जो बीच में उसका यात्रा के समय की स्टेबल जब स्पीड है चल ले होती है कुरूजिंग फेज में तब जाके हम इस वाले wi-fi का अनंद ले पाएंगे और हर एक जो भी plane जिसमें हम in flight wi-fi instrument लगाना चाह रहे होंगे इसको dgca से हमें जो है verification certification लेना होगा यह किस तरीके से काम करता है तो यह दो तरीके से काम कर सकता है wi-fi जाहर से बात है वो internet का connection चाहिए उसको internet के लिए इंटरनेट के लिए linking कहां से होगा तो आटरेनेट के लिए तो ground के टावर से लिंक होते हैं ठीक है लेकिन हर जिगा पर उड़ रहा है को इसा डिस'Tरेन छहां पर ट्रार नगे हो तो जाहर से बात है वहां पर ground level से उसका समपर्क नहीं हो सकता है तो उस समय वह satellite based wifi system का प्रयोग करेगा related news में देखें तो Wi-Fi calling की भी बात आई थी जिसको एक चोपने टिखनीकली कहा जाता है तो VO Wi-Fi कहा जाता है इसका मतलब हो जाता है Voice over internet protocol के थूर हमारी calling हो रही होती है ये एक high definition voice calling system होता है जिसमें हम Wi-Fi का इस्तमाल कर रहे होते हैं अपने cellular network के साथ-साथ यूजिली आप देखें तो यूजिली हम जब phone से call करते हैं तो वह cellular network के थूरू call होता है लेकिन हम WhatsApp से call कर रहे होता है तो वह जो call होता है Wi-Fi के थूरू यानि internet के थूरू होता है तो ये जो voice calling है यहाँ पर Wi-Fi voice Wi-Fi calling जो है ये दोनों का hybrid है ये क्या करता है कि cellular network का तो प्रयोग करता है लेकिन ये साथ-साथ data का भी इस्तमाल करता है यानि Wi-Fi system का इस्तमाल करता है जब आप phone करेंगे तो आसपास के आसपास जो भी आपके Wi-Fi signal मौजूद है जो उस compatibility के हैं तो उनके data का इस्तमाल करके आपकी जो call की quality है वो इंप्रूब हो जाएगी और 60 call connection time भी हो जाएगा इसके लिए user को extra pay करने की जुर्त नहीं है भारती ये अटिल जो है इंडियाम सबसे पहले इसको लेकर आए था और इसके लिए किसी अलग से एप की जुर्त नहीं है नए नंबर की जुर्त नहीं है आटोमेटिकली बैग्राउंड में हो जाएगा इसके लिए इतना ही है अब हम देखते हैं alternative energy के बारे में काफी important topic है UPSC के लिहाद से इसमें fuel cell की पहले बात की गई है तो CSIR ने प्राइवेट पुने बेजडेक इंजिनरिंग फारम है technology leadership initiative यह CSIR का initiative था और यह प्राइवेट से यहां पर collaboration करके इन्होंने बनाया है यह जो इन्होंने fuel cell बनाया है उसको उसकी capacity है five kilo watt और यह इस्तमाल करता है methanol का या bio methane का और इसकी power efficiency जो है करीब 60% जादा है अभी तक हमारे traditional sources से इसका जो भी meaning निकलता हो इसके कई meaning निकल सकते हैं तो मैं उसके detail में नहीं जाऊंगा fuel cell technology के पारिम्दिकी fuel cell का क्या मतलब होता है fuel cell का यही मतलब है simple कि hydrogen cell है यह कैसा cell या battery जो की hydrogen का इस्तेमाल करती है इस बार नहीं सारी पिछले बार का जो noble price भी मिला था वो भी इसी छेतर में मिला था तो इसमें यह hydrogen है जो fuel इस्तेमाल करते हैं और जो air में प्रजेंट oxygen रहती है इसको oxidation के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं अब hydrogen और oxygen का reaction होगा तो जाहर से बात है की gasage का emission नहीं कर रहा है next एक चीज़ आई थी important वो थी microbial fuel cell futuristic यह technology मानी जाती है यह consumer हो रही होती है sorry energy बन रही होती है उस process को हम कहते हैं cellular respiration cellular respiration का technical नाम क्या है यह जान लेते हैं यह basically important है तो वो है electron transport system या इसी को electron transport chain भी कहते हैं ETS या ETC तो cellular respiration जो है उसका technical name क्या है electron transport system या electron transport chain इस वाले सिस्टम में वैसा ही potential पाया जाता है जो कि किसी battery में होता है जो battery के दो इंड्स में ऐसे कह सकते हैं energy के difference होते हैं potential के difference होते हैं जिसके वज़े से वो electron को move करा पाता है और उससे हमें energy या electricity मिलती है इस वाले जो electron transport system है इन में redox reactions होते हैं reduction, oxidation, reduction, oxidation वाले reactions होते हैं इसमें जिसके वज़े से potential gradient by tree के style में create होता है और उसका इस्तमाल करके इन्होंने यहां पर fuel cell बनाया है तो यह इन्होंने कुछ microbes लिये थे जो की organic substrate को convert कर रहे थे उनके अपने normal process में और उस दोरान वो energy जो generate कर रहे थे उससे इन्होंने fuel cell को बना रखा है इसमें बहुत से by catalyst यानि enzymes लगते हैं और इनमें इनके बहुत से application भी हो सकते हैं जैसे यह बहुत से low power requirement वाले instrument machinery में का इस्तमाल हो सकता है और इनमें batteries को replace करने की जोड़त नहीं पड़ेगी क्योंकि हम microbes को जानते हैं हम उनको उनका खाना देते रहे माइक्रोब जो है double और उसके बाद four time इस तरीके से वो काफी exponentially बढ़ते चले जाते हैं तो इस तरीके से हम बस उन्हें कुछ organic food देते जाएंगे और battery हमाईसा के लिए बनती रहेगी इन type के चीज़ों का हम इस्तमाल कर सकते हैं wireless sensor network में या different bio sensors में तो यह सारा बागी चीज आपको मैंने बता रखा है nuclear program in India ये भी कफी important हमारे country में nuclear program में लिए nuclear reactors की बात कर रहे हैं उसका क्या status है तो हमारे country में और आल government ने या different policy makers ने मान लिया है कि nuclear energy जो है viable source है even CPIM type की communist party जो यूजिली इस टाइप की technology को उर्योग करते हैं वो भी जो है वो भी मानने लगे हैं कि nuclear energy का प्रियोग करना चाहिए ये अब देरे-देरे uranium और thorium जो है काफी important mineral हो रहे हैं उनका use nuclear program में होता है इसलिए uranium जो है हमारे country में कई जिगा पाए जाता है उनमें nuclear energy की देखरे करते हैं वो है atomic energy commission और इनकी इस्थापना की गई थी 1948 में और उसके बाद हमारे country में ट्रॉंबे में बना था 1954 में atomic energy institute जिसका नाम बदल के बाद में बार्क बाबा atomic research center 1967 में कर दिया गया था न्यूज में एक और आजकल बार कर रहा है बताईए किस चीज से related है हमारे country में बहुत से nuclear project जिसमा सकरी हैं जैसे तारपूर महराश्ट में रावत भाटा कूटा के पास कल पक कम तमिलनाडू में नरूरा उत्तर प्रदेश कहगा करनाटक और ककरापार गुजरात में इंड रियक्टर टाइप के nuclear reactors को हम इस्तमाल कर रहे थे अधिकतर हमारे जो है इसी पर बेज़ड है तो यह जो प्रिसराइज हैवी वाटर रियक्टर होता है यह सबसे ओल्ड टाइप का nuclear reactor होता है फिर भी यह काफी ज्यादा energy efficient माना जाता है आज भी तो यह फ्यूल इसका कौन स होता है तो यह में नीचूरल यूरेनूम जो होता है उसका हम इस्तमाल करते हैं उसके अलावा हम इसमें moderator or coolant group में heavy water को को इस्तमाल करतें moderate moderator क्या होता जब यह nuclear reactor में जो reaction होता है उसको, pigeon reaction कहते हैं उसमें क्या होता है एक बड़ा सा यूरेनियम का एक अटम यह उसका nucleus जो है break कर जाता है दो छोटे छोटे nucleus में और कुछ वहाँ पर neutron निकल कर आ जाते हैं तो यह जो धेड़ सारे high energy neutron होते हैं उनको ही रोकने के लिए moderator का इस्तमाल किया जाता है और उसको ठंडा रखने के लिए coolant का इस्तेमाल किया जाता है, coolant का इस्तेमाल, जो इसमें जो heat energy बनती है, उसको आगे ले जाके turbine को चलाने में भी किया जाता है, तो यहाँ पर प्रोसेज यही होता है, uranium 238 जो कि naturally पाय जाने वाला most abundant uranium का type है, उससे plutonium 239 और heat generate हो जाती है, stage 2 जो आ जाता है, उसमें हम यही plutonium को इस्तेमाल कर लेते हैं, तो इसलिए stage में है, stage 1st मेंदेर सरा plutonium बना लेंगे, तो उस plutonium से हम stage 2 चलाएंगे, तो ऐसे reactor जो है, जो क्या करते हैं, कि जितना ज्यादा fuel ले रहे होते हैं, उससे ज्यादा new fuel या fisile material बनाते हैं, उनको हम एक term भी देते हैं, उसको कहते हैं, bre breeder reactors, breeder reactors, तो यह term याद रिखे, important है, कि जो fuel जो consume करते हैं, उससे ज्यादा fuel, या जितना fisile material बनाते हैं, उसको हम breeder reactor कहते हैं, तो plutonium जो है, इसमें इस्तमाल कह जाता है, और इनको हम fast breeder reactor कहते हैं, क्योंकि इनमें जो fisile material बनते हैं, वो काफी और पहले तरह ज्यादा बन रहते हैं, यहाँ पर देखे, एक से एक ही बन रहता है, यहाँ ऐसा नहीं होगा, एक से तीन इस टाइप से बनेंगे, यह क्या है, एक टाइप से fast neutron reactor हैं, जिमने plutonium 239 का हम इस्तमाल करते हैं, और इसमें blanket लगी होती है, जिसमें uranium और thorium होता है, तो जो plutonium पे हम high energy neutron ड में जाकर जो हैं नए टाइप के बड़े बड़े nucleus बनाएंगे, जो की काफी अच्छे quality के fiesile material बन के निकलेंगे, जो की वो किया बन जाएंगे further, further high fiesile plutonium बन जाएगा, और साथ ही साथ uranium 233 बन जाएगा, जो की बहुत जादा fiesile होता है, यहाँ हम nuclear reactor में बहुत अच्छ plutonium ये 239 को उसके चार और एक जैकेट लगा दे रहे हैं, जिसमें मौझूद होगी uranium और थोरियम और जब यहाँ से इसका विगटन यानि की breaking स्टार्ट होगी, तो extra जो neutron निकलेंगे, वो जाकर यहाँ पे uranium और थोरियम से react करके plutonium और uranium 233 बना देंगे, तो इस तरीके से ये काफी अच्छे क्वालिटी का fast breeder reactor बनके निकलता है, stage 3 जो आते हैं advanced heavy water reactor, इनमें हम जो यू कर रहे हो हैं, वो कौन सा होता है, थोरियम, plutonium, fuels, और इस तरीके से करते हैं, कि हमें इसमें निकलता है 233 uranium, uranium 233 इसमें से breed होके निकलता है, breed होके निकलना है, मतलब नया बन जाता है, तो इसमें alternate एक stage 3 ये भी हो सकता है, कि जिसमें हम क्या करें कि molten salt breeder reactor के इस्तमाल करें, टेकनिकली आप इतना डीटेल बना जाएए, याद रखे, molten salt breeder reactor जो है, वो भी stage 3 के ही category में आते हैं, हमारे country में example देखें, तो अपसरा यू जो है, वो निया वर्जन है, indigenously made upgraded version up, अपसरा, अपसरा, ये अब क्या है, अपसरा यू यू ये है, फस्ट रिसर्च रियक्टर इनियस, या जो की 1956 में operational हो गया था, और 2009 में ये रिटार हो गया था, इसमें हम plate type dispersion fuel element का इस्तमाल करते थे, इसका जो भी meaning हो, आपको बहुत detail जाने की जूरत नहीं है, plate type का में यही होता है कि एक plate जैसी ही इसमें लगी होती है चीज और इसमें डारेक्टली हम neutron bombardment करते हैं, तो ये old style है, और इसमें low enriched uranium इस्तमाल करते थे, टेखनीकली ये type first ही हो गया, low enriched uranium, natural uranium अगर इसमाल कर रहा है इसमें तो, और इसमें बहुत ज्यादा neutron इसमें निकलता था, तो ये जो है indigenous production of radio isotope भी से हम करते थे, इसका ये मतलब है, दिखिए जरसल जब uranium इसमें plate में, fuel में लगा हुआ है और uranium जब ब्रेक होता है, तो छोटे size के कई different type के radio active elements बनाता है, वो iodine भी बना सकता है, bromine भी बना सकता है, इन दोनों का ही काफी हम इस्तमाल करते हैं, किसमे cancer के treatment में, जिसको chemotherapy भी कहा जाता है, वहाँ पे radio chemotherapy में इसका इसका इस्तमाल करते हैं, cancer treatment में, तो radio isotope का जहां भी medical sector में इस्तमाल हो, चाहे हो treatment में हो, कई बार diagnostic के लिए भी हम bio medical science में इस्तमाल करते हैं, तो वहाँ भी हम इस type के जो ये अपसरा जो है, नए नए elements radioactive isotope बना रह रही थे, इसके अलाबा इसका इस्तमाल बहुत सामने किया था nuclear physics को समझने के लिए, material science को समझने के लिए, और radiation shielding को भी समझने के लिए, कि किस तरीके से radiation अगर फैल जाए, तो हम उससे अपना बचाव कैसे करें, हमारे country में nuclear development की जरूरत ही क्या है, सबसे पहले तो इस समय world में सबसे better source माना जाता है electricity production के लिए nuclear energy, तो nuclear energy से काफी अच्छे quality की, reliable और emission free electricity generate होती है, तो energy security हमारी जो है बन जाती है, carbon emission भी कम हो जाता है, और sulfur dioxide emission जो की आम तरफे coal based power plant, thermal power plant इन सम में sulfur dioxide जो निकलती है, उससे भी हम निजाद पा सकते हैं, तो इसे climate पे भी हमारा impact कम हो जाएगा, हम conventional energy sources को replace कर सकते हैं, जैसे अभी तक thermal power plant, continuous supply होती है, क्योंकि यह जो एक बार reaction chain start हो जाती है, तो रूकने का नाम नहीं लेती, seasonal भी नहीं है, कि water के amount पे depend करती है, तो यह ultimate है, यह continuous चलती रहेगी, और साथी साथी यह भी देखा गय है, कि nuclear energy और foreign policy में भी nexus है, for example, जब 2008 में India और USA ने nuclear agreement किया, तो इससे क्या हुआ, कि हमारे USA और इंडिया के बीच में जो bilateral संबन्द थे, हमारे diplomatic relation थे, वो काफी ज्यादा जो सुद्रिड हो गया, धिर धिरे अमेरिका को भी विश्वास हो गया, कि इंडिया के जो इरादे ह है, हूँ missile और कोई nuclear bomb नहीं बनाना चाहता है, तो इस तरीके से USA ने भी recognize कि ये इंडिया क्या है, एक responsible nuclear weapon state है, और इसके non prolification वाले इरादे हैं, अब challenges क्या है, तो इसमें challenge ये हो जाता है, कि जब हम nuclear material निकाल ले होते हैं, माइनिंग करके, जैसी uranium जहाँ पर पाया जाता है, वहाँ की rocks से जब हम निकाल ले होते हैं, uranium को, तो ground water contaminate हो सकता है, धीरे धीरे हम जैसे research बढ़ा रहे हैं, तो हम देख रहे हैं, 16 states में हमारे हैं, कई जगों पर उनमें, इनके एक्विफर्स में uranium पाया जा रहा है, जिन में राजस्थान और गुजरात में सब श्यादा cases मि हैं, हमारे country में जो uranium के deposits हैं, वो काफी low grade के हैं, जिन में 0.15% के करिब uranium है, और कई वार scientist और businessmen जो हैं, ये भी कहते हैं, कि हमारा जो uranium है, वो इतने low grade का है, कि commercially viable भी नहीं है, जैसे recent news में आया था कि एक जगह मिली है, यूपी में जिसमें इतना uranium की खान है, कि हमारी country जो है self-dependent हो जाएगी, उरेनियम में बाद में उसका काफी माजाग भी हुआ था, तो हमारे country में यही condition हमारी uranium जो है, काफी low grade का है, मगर बाहर से uranium लेते हैं, सिर्फ और के farm में और उसको enrich भी करते हैं, तब भी हमें काफी सस्ता बढ़ता है, और shift towards renewable energy, पूरा world जो है renewable energy की उड़ जा रहा है, जैसे हम solar और wind इन सब की और बढ़ रहे हैं, तो जाहिर से बात है, कि nuclear energy जो है, वो कुछ backward looking लगने लगा है, nuclear energy के काफी नुकसान भी होते हैं, जो hot water generate करता है, उसको गर सही से बिना treat किये, कई बार हम न निकाल देते हैं, अगर environment में, तो उससे भी काफी नुकसान है, कई बार उन waters में, कई radio, isotopes भी पाया जा सकते हैं, जिससे environment को काफी नुकसान हो सकता है, anti nuclear protest भी हो रहे हैं, जैसे 2011 में फुकिसीमा reactor, जो में disaster हो गए इधी जापान में, उसके बात जो है, हमारे country के different nuclear power plant के आ इंक अप करना भी हमारे चलेंज है, इंदिया जो है, वो हमारी अभी तक जो manufacturing capacity हम बढ़ा के दिरे-दिरे करके अभी तक 700 megawatt प्रिसराइज दे, heavy water reactor को ही अपने country मनाने में सक्चम है, जैसा मने बताई, stage 1 type है, उन्हों भी advanced stage 1 का लाएगा, क्योंकि इसके पहले तक 400-500 megawatt ही होते थे, लेकिन उनमें भी हम 700 megawatt ही पहुंचे है, पूरा वल्ड काफी आगे ज़्यादा पहुंच चुका है, stage 2-3, इन सब के लिए जो भी चीज़े हमें चाहिए, उसके लिए बाहर से उसको import करने पर ही dependent है, तो यह हमारे लिए थोड़ा uncertain situation बनाता है, क्योंकि अगर बाहर की कोई कमपनी हमारे सामान ला रही है, और डिजास्टर हो जाए, अगर plant जो operate, manufacture कोई बाहरी कमपनी कर रही है, और डिजास्टर हो जाए, तो फिर कौन जिम्मेदारी लेगा, तो इसको लेकर काफी हमारे country में debate भी है, manpower need, हमारे country में nuclear scientist और engineer की काफी ज़्यादा कमी है, क्या आपने देखा है, बीटे की nuclear energy, नहीं, तो यह आदर इसूज, क्या इसूज हो सकते हैं, तो land acquisition का इसू, rehabilitate, वहाँ से अगर land acquisition हमने कर भी लिया, तो वहाँ के जो local रहने वाले residents हैं, उनको हम कहां ले जाएंगे, साथ ही साथ कई बार हम जगह खुषते हैं, तो हम reserve forest or tiger century ही ऐसे जिगह मिलती है, जहां पर हम nuclear power plant लगा सके हैं, social political issues भी create हो जाते हैं, public census लेना भी जरूर है, environment impact assessment हमारा अल्रेडी कमजोर है है, और उसके लिए अगर nuclear type की disaster हो जाएंगे, तो फिर लोग कहां जाएंगे, अगर एक simple अगर असम में एक petroleum well में आग लग जाती है, तो उसके तो डियावा स्टेटिंग परडाम होते है, nuclear reactor में अगर दुरगटना होगी तो फिर क्या होगा, recent में भी news में आया भी था कि UP में ammonia एक ये fertilizer बनाने वाली factory में ammonia leak हो गया, तो काफी लोग मृत हो गया, और काफी लोग उस पे hospitalized हो गया, uranium mines की हमें क्यों जोर था हमें extra mine, जो चाहिए, तो हमारी country में जितना supply हमें चाहिए, उसके लिए हमें कम से कम 15,000 ton of uranium required है, और अधिक तर हम इस समय अगर हम क्या करेंगे, अपना nuclear power plant में extra लगाने है, तो हमें जाहर सी बात है, बाहर रिपंटर रहना होगा, इसलिए हमें धेर सारी नई uranium mines की तलास करनी हो होगी और उसी basis पर काम करना चाहिए, यह common चीज़े है, fuel for future addition, तो government ने प्लान किया है, 2480 मेगावाट nuclear power capacity, जो इसका target 2021 32, इस सब चीज़ों के लिए हमें नई uranium mines चाहिए, कोई बड़ी बात ने है, यह forward क्या है, तो हमें skill base को maintain करना होगा, हमें safety regulation चाहिए, waste disposal management VHS करना होगा हमें maintain करना होगा, reinforce करना होगा, international non-florification agreement और हमें train और recruit करना होगा, scientist को इस चेतर में, तो इंडिया अगर इस सारे point में देखे, तो इस point में हम ठीक काम करें, इसके अलावा हम जो है, उल्टा दिसा में इस समय जा रहे हैं, international thermonuclear experiment reactor, आइटर, आइटर क्या होता है, पहले आप, spring देखें, जो आप pen के आगे, आपको इस spring मिलती है, और उनके ints को आप जोड़ दें, तो ऐसी sun रचना बन जाएगी, जिसमें यानि कि ये circle, circle, ये जो होता है, loops, अंतमेजा के जोड़ जाते हैं, इसको इम toroid गहते हैं, तो ये एक type का apparatus होता है, इस type के shape और construction को denote करत होता है, और इसका हम इस्तेमाल करते हैं, fusion reaction को control करने के लिए उसके plasma state में, ये सारी technical चीजे क्या है, मैं बताता हूं step by step में, सबसे पहले, अभी तक हमने देखा nuclear reactor, उसमें क्या हो रहता, fusion reaction हो रहता, fusion reaction में, fusion का मतलब होता है, break होना, एक बड़ा सा, जो atom का nucleus था, वो छोट fusion में कम energy release होती है, fusion में काफी ज्यादा energy release होती है, और plus, fusion, fusion को initiate करना ज्यादा असान है, fusion को initiate करने के लिए काफी ज्यादा energy लगती है, और कम बले इसका ज्यादा है, लेकिन शुरुआ, initiation में, input भी इसमें काफी ज्यादा लगता है, अब देखिए, जब हम ये कर रहे होते ह है दो एटम को huge कराना चाह रहे होते हैं, आप एटम के nuclei को, radiation को huge कराना चाह रहे हो तो हम बहुत ज्यादा temperature देते हैं, वह temperature कई वार क्या होता है कि वह nuclear fusion से आता है, यानि कि एक तरिक इसके small scale पे atomic blast करते हैं, उसकी energy से हम दो छोटे nucleus को जोड़ पाते हैं, दो छोटे न्यूकलियस मतलब जैसे दो हाइडरोजन के न्यूकलियस को हम जॉइन करा सकते हैं उसके लिए जो एनर्जी चाहिए दोनों को जॉइन कराने के लिए बहुत ज्यादा एनर्जी चाहिए और वो एनर्जी कई बार हम छोटे स्केल पे कराते हैं क्या atom का phigen यानि कि एक तरीके से कहें छोटे scale पे atom worm का blast कराते हैं जिससे ये जुड़ के बड़े helium के nucleus में convert हो जाते हैं अब ये जब हम energy इनको provide कर रहते हो जादा तो ये क्या होते हैं ये एक type से बहुत हाई energy state में चले जाते हैं gases है hydrogen hydrogen लेकिन ये high energy state में चले जाती हैं और ये एक liquid की तरफ flow करने लगती हैं sun के अंदर जैसी conditions होती है बहुत जादा high energy यानि बहुत जादा temperature पे जब gases पहुंचती हैं तो वो liquid की तरफ बहुआब करने लगती हैं और उस state को कहा जाता है fourth state of matter यानि कि वो हो जाती है fourth state of matter solid liquid gas के लावा एक नई type की liquid बन जाती है जिसको हम कहते हैं plasma ठीक है तो ये हो गया अब fifth state of matter क्या होता है तो plasma में convert हो जाती है तो हम high energy देते हैं तो plasma में convert हो जाती है और उनके nucleus जुड़ जाते हैं और वो बन जाती है एक बड़ा nucleus अब ये क्या है यहाँ पर कि ये जो plasma state में इनको maintain करना जो है यही challenge है इसलिए हम नहीं कर पा रहे हैं ये हमारा fusion reaction जो हम feasibility नहीं कर पा रहे हैं एक आज दो करा लेते हैं लाकिन long term नहीं करा पाते हैं fusion reaction में आप देखिए तो माने आपको बताया था नहीं कि वहाँ chain reaction start हो जाता है दो में break हो जाता है यहाँ पर हम इसको neutron दिए रहते हैं तो neutron की वज़े से break हो जाता है ये extra यहाँ पर neutron निकल जाता है ये neutron जाता है किसी और को break कर देता है कई बार तो एक एक से तीन तीन चार चार न्यूटरा निकलते हैं वो सारे जाकर अन को ब्रेक करा देते हैं तो वो काफी chain reaction स्टार्ट हो जाता है लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है एक बार जुड़ गया फिर अगर हलका साम energy कम हो जाएगी तो फिर वो आपस गैसे इस state में चले जाएगे fusion reaction तुरंट वहीं break हो जाएगा तो इसको maintain करने के लिए world level पे international collaboration से कासकर फ्रांस में जो है वो आईटर experiment जो है चल आईटर प्रोजेक्ट चल आई जिसमें इन्होंने टाक का मैक जो है उसको बनाया है जो की एक experimental magnetic fusion device है जिससे हम fusion की energy को harness कर सकते हैं यह जो energy निकल कर आती है वो absorb हो जाती है टोकमैक के walls में और vessels में और फरदर हम वही करते हैं heat energy जो है वो walls में लग गई है उससे हम क्या करेंगे कि water को heat कर लेंगे फिर वो गरम water जो है जाएगा steam में या तो बन जाएगा या तो उसको दूर ले जाएगे और turbine पे हम steam को डाल देंगे उससे turbine move करेगा और बिजली बन जाएगी ऐसा ही nuclear reactors में भी होता है हम चूज करते हैं magnetic field को contain और control करने के लिए plasma को मने बता है plasma state को maintain करना बहुत ही जरूरी है तो tokamak यही करता है जिससे plasma state में होने से ही fusion हो सकता है fusion वहाँ पर हम यूजरी किसका करा रहे हैं deuterium, ion, trisium, nuclei का हम fusion करा रहे हैं plasma क्या है ionized state matter है जो कि similar to gas होता है fourth state matter भी कहते हैं और यह बहुत ही extreme temperature पे बन के आता है deuterium, trisium जो हैं यह क्या हैं यह isotope आफ hydrogen है deuterium से भारी होता है trisium तो यह दोनों ही hydrogen के isotope है तो इस तरीके से मैंने आपको simplified बता रखा है तो tokamak यह जो iter project के अंदर है इसका क्या उद्देश है तो यह जो design किया गया है यह इस तरीके design किया गया है कि यह 500 MW आफ energy को बना सकता है trisium breeding को भी हम यहाँ पे test कर रहें कि क्या इस method से हम further trisium बना सकते हैं या नहीं ITER project के बारे में देखिए तो यह 1985 में launch हुआ था यह एक experimental fusion reactor facility है जो कि अभी ज़्यादा तरबन ही रही है और यह कहां पर south of France के काडराचे एरिया में है इसका उद्देश है कि प्रूब करना कि nuclear fusion को हम future source energy के रूप में इस्तमाल कर सकते हैं और यह ऐसा करने के लिए क्या करेंगे तो वर्ल्ड का largest okamac बनाएंगे international collaboration करके और जब अभी तो हम क्या करें कि इसमें अभी तक मैंने बताए कि शुरुआत में हमें बहुत ज़्यादा energy देनी पड़ती है और बाद में nuclear fusion से थोड़ा energy और निकलती है तो overall nuclear fusion से काफी ज़्यादा energy निकलती है लेकिन अभी तक हम उस energy को harness नहीं कर पा रहे हैं अभी तो हम energy दे ही रहे हैं तो future में ऐसा हो पाएगा कि हम जीता energy दे रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा energy निकाल पाएगे तो net energy production जो है ultimate इसका target होगा आइटर के member कौन-कौन से हैं तो China, European Union, India, Japan, Korea, Russia और United States मिला के total 35 nations है इसके members इसमें बहुत से चीज़े होती हैं जो लोग collaborate कर रहे हैं वो लोग cost of project, construction, operation and decommissioning इन सब को share करते हैं experimental result को भी share करते हैं और intellectual property को भी share करते हैं European Union जो है चोकी host party है वो contribute करता है 45% उसके लाबा बाकिन सारे country 9% each contribute करती हैं अब हम देखें तो इंडिया का contribution क्या है तो इंडिया ने 2005 में काफी लेट में इसको join किया था इंडिया के responsibility है कि cryo state यानि कि एक ऐसा system जो कि उसको cooling provide करता है या खास type कि उसको crystal state में बनाने में मदद करता है उसको इन्होंने दिया है इन्होंने involved shielding, cooling water system cryogenic system, heating system, diagnostic neutral beam system, power supply और some diagnostic systems भी दिये हैं यह कुछ important नहीं भी जाता है कब join किया थे यह important है इंडिया ने 2.2 billion भी लगाया है आइटर इंडिया नामक एक domestic agency भी बनाई गई है जो कि institute of plasma research जो कि department of atomic energy का अंडर में आता है तो उसके अंडर में यह कि यह body बनाई गई है अधर related news में देखें तो ककरा पार atomic power plant cap 3 ने criticality को achieve कर ली है criticality क्या होती है criticality वही है कि chain reaction start हो जाए शुरुआत में जब हम माले यह uranium को break करते है neutron से high energy neutron uranium या कोई भी official material को break करते हैं कई बार ब्रेक हो जाता है लेकिन उतने amount में neutron नहीं निकलते हैं कि फर्दर वो un-neutron से chain reaction ही start करें तो जब क्या होगा कि एक समय आएगा attack करते करते कि uranium break होते होते अपने के बराबर यह अपने से ज़्यादा neutron को generate करने लगेंगे तो वो state जब यह reaction जो है chain में चला जागा self-sustaining हो जागा उसको हम कहते है criticality तो इसने criticality achieve कर ली है यानि अब active हो गया है यह इंडिया का पहला 400 megawatt electric unit वाला capacitor है और यह biggest indigenously developed variant of pressurized heavy water reactor भी है अभी तक हमारी country में सबसे जो biggest था वो था 540 megawatt electric unit वाला जो तारापूर में था वी pressurized heavy water reactor टाइप था तो इंडिया अभी तक phase first में चल ला है में ले फस्ट two unit जो है ककरापार पे वो Canadian technology से based थे अब जो नई unit है वो हमारी इंडिया के ही technology पे based है और यह क्या करेगा यह यूज करेगा enriched natural uranium जैसा मने अपको पहले पताया और इसमें modern coolant जो होगा वो क्या होगा heavy water heavy water का मतलब उसमें deuterium oxide होता जिसे normal water h2o hydrogen oxide होता है तो hydrogen का जो isotope भारी वाल isotope इसको deuterium d से रपरजेंट करते है dto जो है वो heavy water हो जाता है तो यह मने आपको बता दिया अब difference क्या है nuclear fusion fusion में तो यहाँ figure में देखे वही चीज़ है यह बड़ा दो में जब ब्रेक हो जारे एक 9 neutron के आने से तो यह है हमारा fusion reaction fusion में क्या है दो छोटे मिलके एक बड़ा बना दे रहा है उससे energy भी निकल जाती है और चुकि कई वारा निस्टेबल होता है तो इस टाइप के चीज़े भी इसमें निकल आती हैं अब यहाँ पर एक खास बात देखिए क्या अंतर है अंतर है कि इसमें आमतर पे जो fuel के रूप में इस्तमाल होता है वो है uranium, plutonium, thorium भी इस्तमाल हो सकता है यहाँ पर और यह सब काफी बड़े nucleus हैं, काफी बड़े atoms हैं, उसके ultra triceum और deuterium जो हैं काफी छोटे atoms हैं और यह hydrogen के isotopes हैं energy जो है इसमें produce होती है, काफी कम होती है, इसमें काफी ज़्यादा energy produce होती है कम का मतलब यह नहीं कि comparable है यह thermal power plant से नहीं बहुत ज़्यादा energy निकलती है, लेकिन इसकी तुल्ला में काफी कम निकलती है और highly radioactive fission product भी निकलते हैं, तो जो other elements नहीं से निकल लें हैं, अधिकतर बार काफी highly radioactive रखते हैं, लेकिन यहाँ पर high radioactive वाले compound नहीं बनते हैं, यहाँ simple चीज़ें ही बनती हैं, इस तरीके से यहाँ पर nuclear 1000 की समभावना रहती हैं, यहाँ निकलियर 1000 की समभावना नहीं रहती हैं, और जब यह हम दो अगर atom को यहाँ पर join करना चाहते हैं, तो उसके लिए में बहुत ज़्यादा amount में pressure और temperature चाहिए और इसको sustain करना long term पे काफी मुश्किल होती है, जैसा मने आपको बता है, यह तो एक बार अगर क्रिटिकल्टी है चीप कर लिए तो चलते चले जाएंगे, जब तक fuel जो है significant amount में मौझूद है advantage क्या है fusion energy की, तो इससे तो abundant energy निकलेगी, काफी ज़्यादा energy निकलेगी, जो की even शुरुआत में महंगी पड़ सकती है लेकिन ultimately इतना वो cheap होगी कि हम उसकी आज के जितने भी हम energy sourceage का इस्तमाल करते हैं, उसके मुकाबले काफी ज़्यादा सस्ती हो जाएगी, अगर हम दिरे दिरे इसको commercial scale पर करने लगे तो काफी sustainable है, क्योंकि जो उसमें fuel इस्तमाल होता है वो काफी naturally पाए जाते हैं हम उनको कीम के लिए बहुत आसानी से synthesize भी कर सकते हैं, और inexhaustible हैं डिटीरियम जो है, हर टाइप के water में कुछ percent होता है हम उसको वहाँ से distill कर सकते हैं chemical भी synthesize कर सकते हैं trisium जो है nuclear fusion reaction में खुद ही बन जाता है तो जब fusion के neutron जो है वो lithium से टकराते हैं तो वहाँ पर trisium बन जाता है तो trisium हम बना सकते हैं और deuterium खुद भी बना सकते हैं, deuterium को हम distill water से भी, सारी हम water से निकाल भी सकते हैं कुछ तो इस तरीके जो इनके fuel है हर जगा पाय जाते हैं और बनाए भी जा सकते हैं zero carbon emission होगा इनका जो major by product इन में निकल ला है हमने देखा कि helium जो इनर्ट नन टॉक्सिक गैस है वो निकल लही है काफी safe भी है no high activity long lived radio waste तो इसमें radio waste बनता ही नहीं है तो दुरगटना की समवाना भी ना के बराबर है limited risk of proliferation इसका इस्तेमाल जो है uranium plutonium की तरह आसानी से ऐसे नहीं किया जा सकता है कि हम अभी तकी technology से कि इसको आसानी से हम bum बना सके हैं यह ऐसा इतना आसान नहीं है इसको bum बना पाना पर जो है इसलिए इससे prolification की समवाना कम हो जाती bum लोग नहीं बना पाएंगे no risk of meltdown अगर मान लिजे जैसे nuclear reactor के case में क्या होता है nuclear reactor यानि की fission reaction में क्या होता है कि कई बार uncontrolled हो जाता है अगर moderate coolant shielding यह सब सही से नहीं है तो वहाँ पर hazard create हो जाते है focusima उसका अच्छे example है लेकिन यहाँ पर क्या है कि अगर कोई भी disturbance होता है तो simply जो toroid function जो है जैसे ही उसका function थोड़ा सा fluctuate होगा plasma cool कर जाएगा और यह nuclear sorry यह fusion plant जो है तुरंट बंद हो जाएगा तो automatically self critical अपने आप में खतम हो जाएगा cost होज़े है शुरात है बहुत ज्यादा expensive अभी तक की technology से लेकिन बाद में जैसे से होगा तो यह future की technology है और इसका जरूर इस्तमाल होना चाहिए आईटर में इंडिया के participation को हम critically analyze करें 2017 से इंडिया ने अभी तक contribution जो है कायस वाला contribution नहीं दिया है हम काफी कम human resources को आईटर साइट पे बेच रहे है हमने सिर्फ 25 इंडियान अभी तक भेजे हैं उनमें से जो अधिक्तर हैं वो काफी young हैं और हमें मिला था कि हम 100 इंजीनियर बेच सकते हैं तो जाइट से बात हमने सिर्फ 25 बेजे हैं तो फिर चाइना जैसे जो हैं वो काफी फायदा उठा सकते हैं तो जाइट से बात है जब ऐसे research institution चुकि आईटर जो है research भी publish करता है उसमें इंडियन का participation कम रहेगा तो हमारे patent भी कम रहेंगे हमारे जो intellectual knowledge है उसमें भी हमको कम सेर मिलेगा तो हम किसको नुकसान पहुचा रहे हैं अपने आपको खुद नुकसान पहुचा रहे हैं यह तो मतलब पैसा दे भी रहे हैं open opportunity है तो इसको क्यों हम miss कर रहे हैं इंडिया ने junior virtual event हो रहा था इसका heater का तो उसमें क्या हुआ कि बाकी देश के जो काफी बड़े-बड़े scientist head of states बात करते हैं और इंडिया से कौन लोग है simple simple कुछ young लोग कुछ diplomats इस टाइप की लोग गए हैं मतलब totally unprofessional approach थी वहां पर इंडिया के द्वारा तो इंडिया जो है भले वो बड़े-बड़े जो चीजे famous हो जाती है अचानक से AI इस टाइप की robots इन सब में अचानक से इंडिया हमारी कूछ जाएगी लेकिन जो already यह काफी समय से चला रहा है और यह future है हमें अभी नहीं दिख रहा है अगले 50 साल में एकदम से future है हमारा अगले 50 साल में एकदम से और यह आने की बहुत ज़्यादा इसकी सम्भा होना है लेकिन हम इसमें अपना प्रयास कितना लगा रहे हैं ना के बराबर तो यह ही है कि जिसमें हम असानी से कर सकते हैं उसको हम नहीं करा है miscellaneous topics भी देख लेते हैं scientific social responsibility यह क्या है DST ने एक draft release किया scientific social responsibility policies के लिए जैसे corporate social responsibility होती यह corporate को कि society के बहुत से ऐसे चीजों का कर रहा हम तो उनको society को उल्टा देने के लिए कार पूरेट्स से यह तो पैसा लिया जाता है ю सर्विसें ली जाती है उसी तरीके से साइंटिस्ट जो है सोसाइटी से बहुत कुछ लेते हैं society को उल्टा दें इसके लिए scientific social responsibility का concept लाए गया है तो इंडिया most probably ऐसा पहली country world में बनेगी जो की ऐसा करती है possibly लिखा है इन्होंने तो मैं बताता हूं कि actual में ऐसा है नहीं ऐसा बिल्कुल भी रहे हैं काफी पहले से Sweden में जहां पर PhD करने का जो इस्टेंडर्ड है सबसे हाई माना जाता था जब मान लिजे इंडिया में अब धीरे-दर रिस्टा मार आ रहा है कि PhD अगर आपको सब्मिट आपकी तभी मानी जाएगी PhD सब्मिट का मतलब 30 समिट अभी तभी आपने एक रिसर्च पेपर प्प liksom किया हो अब रिसर्च पेपर में क्या होता है कई लोगों के नाम होते है ऑथर्स कही ओथ लोगों का नाम उसमें भी आप हो तब भी आपका PhD जो है सही मान लिया जागा स्वीडन में ऐसा नहीं है स्वीडन में PhD करने के लिए आपको चाहिए सिंगल आथर सिंगल नेम जर्नल यान की सिंगल नेम जर्नल कौन होते हैं जैसे नेचर साइन्स इस टाइप के जो बड़े जर्नल्स हैं उनमें आप अकेले अपने बल पे पेपर पब्लिस करेंगे तब ही जाके आपको PhD मिलेगे फिर उसके बाद क्या है क्या है स्वीडिन में पिएचडS होती है पब्लिक फंडेड होती है यह जनता के पैसे से पिएचडि होती हैं जैसे इंडिया में भी होती है दिखतर तो वहाँ पर आपने पाईचडी कर लिए यह आप Whoa क्या होगी वह fighters क्रेंर है उसकी marks सारी बनाना है और कंट्री यह जित social service, teaching, knowledge spreading इन सब में देना होता है प्लस आप जो भी work कर रहे हैं उसको बार-बार कई committees के सामने आपको ये दिखाना होता है कि वो public के लिए जिनका पैसा ले रहे हैं वो किस तरीके से important है तो ये जो concept है इंडिया के scenario में अब भी लाए जा रहा है कोई निया concept नहीं और पस्पिली फस्ट नहीं बिल्कुल भी फस्ट नहीं है बहुत सी गंडरी अल्री पहले से करती है तो ये confluence होगा scientific knowledge और visionary leadership और social conscience का जो भी इसका meaning निकलता हो फिर क्या ही encourage करेगा science and technology institutions को कि वो individual और individual scientist को कि वो जाएं society से जुड़ें और society का फाइदा है उठाएं तो इसके beneficiary हो जाएंगे school के student college के teacher local body जिनको जाकर scientist लोग knowledge देंगे implementers, institutions हो जाएंगे science center, ministry वगरा हो जाएंगी और accessors वो होंगे जो कि internal assessment committee, external agency होंगी इनका रोल अभी क्या है का मैं बता रहा हूँ supporters कौन से होंगी government agency, corporate bodies वगरा main objective क्या है तो science और society को connect करना है science से science को connect करना है तो different institution में जो researchers हैं उनको आपस में connect करना है society science को connect करना है गुमा फिरा कि वही बात है cultural change लाना science से cultural change को ले आना policy के directive क्या है कोई भी researcher वगरा जो होगा जो की knowledge पर काम कर रहा होगा उसको अपने साल में at least 10 दिन जो है वो SSR activities पर खरच करने होंगे और outreach activity की भी बात कहीं गई है कि सारे knowledge institutions है research institutions जो है वो क्या करेंगे एक implementation plan बनाएंगे कि उसको कैसे SSR goal को अचीब किया जाए तो इतना complex करने की क्या जोड़ता है PhD सम्मिट करते समय होने चाहिए at least इतने डेज जो है वो आदमी को social service में या society में अपना knowledge फैलाने के लिए देना है appraisal and evolution तो जो भी worker scientist है वो उसका performance appraisal जो अभी तक नहीं होता है scientist लोगों का वैसे technically तो फिर उसका appraisal करते समय ये लोग क्या करेंगे ये भी count करेंगे no institution would be allowed to outsource कोई भी अपना जो ये SSR activity जो उसको पैसा दे कि किसे और से नहीं करा सकता है sensitize भी किया जाएगा workers को central agency भी बनाए जाएगी DST में जो कि इसको implement करेगी conclusion तो आप जानते हैं अब यहाँ पर देखें तो ये इसमें भी जो सारी चीज़े हैं वो बोल बचन टाइप की चीज़ें कुछ खास हैं benefits क्या होंगे solutions प्रोवाइड हो जाएगे जैसे हमारे इंडिया में scientist लोग जो है research ऐसा करते हैं कि उससे already हमको solution मिल ला है तो हम जब ये लोग जनता वाजाएंगे तो इससे solution प्राप्त हो जाएंगे startup ecosystem भी develop हो जाएगा society में इनके जाने से startup ecosystem कैसे develop होगा startup के लिए तो government या institution को startup ecosystem खुद देना चाहिए strengthen करना होगा integration of science and technology आज वही चीज़ है cooperative environment steel सब तो common चीज़े हैं आगे बढ़ते हैं फिफ्थ स्टेटामेटर आ गया तो NASA ने आपजर्व किया पहली बार बोस आइंस्टीन कंडेंसेट को international space station में बोस आइंस्टीन कंडेंसेट जो होता है उसमें देखे बोस कौन है तो है सतेंदर नाद बोस जो कि इंडियन साइंटिस्ट है आइंस्टीन को तो आप जानते हैं सर अलबर्ट आइंस्टीन तो इन दोनों ने मिलके 1920 में इस इधान को theoretically बताया था कि ऐसा स्टेटामेटर भी हो सकता है जो कि बिलकुल अलग हो तो हमने फॉर्थ देख लिया यह आजाएगा फिफ्ट है तो फिफ्ट स्टेटामेटर जो है इसको बी इसी बोस्ट आइंस्टीन कंडेंसेट कहते है क्या होता है कि कुछ आप मालीजे कुछ इस समय के हमारे एटम्स को ही ले ले है उनको हम बहुत ही लो टंपरेचर भी यानिकी जीरो के लिविन यानिकी माइनस माइनस 273.15 डिगरी सेल्सियस डिगरी भी होना चाहिए सेल्सियस पे ले जाए तो फिर क्या होगा वो इस तरीगे से फ्रीज हो जाएंगे जरी लुग्ज है कि उनमें ना के बराबर मोसन होगा और एक नए क्वांतमे क्वांटम इस्टेटप पहुँझ जाएंगे उनकी जो क्वांतम मेकेंटल प्रापरी जयो एक दम Seriously हो जाएगी और वो प्यूर क्रिस्टल की तरवे हार भी जाती है तो खास इधर-दर टक्राती नहीं है और सीधा जाने को जा सकती है जहाँ तक भी उसको सीधा पात मिलेगा लेकर साल्ट के साथ ऐसा नहीं साल्ट के सरफस से ये दिखतर चीजे टक्रा जाती है तो crystal में क्या होता है चीजे अरेंज होती हैं बहुत ही अच्छे आर्डर में तो यह क्या है जब हम बोसाइंस्टीन कंडेसेट बनाते हैं तो जो एटम्स है और सब अटाइंक पार्टकिल्स वो खास टाइप से आर्डर में प्योर क्रिस्टल स्टेट में पहुंच जाते हैं तो यह होता है वोसाइंस्टीन कंडेसेट बनते हैं तो उनका पार्टिकल्स वोता है उनिफाइड हो जाता आसानी से वह सम किया जा सकता है सिंपल समेशन की तरह तो सिंगल वेव मैटर की तरह बीएव कर सकते हैं इस्ट्रीमरी फ्राइजाइल होते हैं बाहर से बहुता भी तमपरेचर बिल्ड में इन्सटीर हो सकता है उसके भी वैसे में आम धूद्स थोड़ेंच वंदैन कुण कर सकते हैं लेकन बहुतू जादा फ्रेजाइल अप यह समझियाखए इस टाइप के एक्सपेरिमně्ट से हमें क्या फैदा हो गा, तो हम जैन्र लिय्टियवट्युट्वटी जो Einstein का सिधान था जिससे टाइम को किस तरीके से हम देख सकते हैं डिफरेंट फेज़ में ये सारे चीज़े जो है टाइम टुरबेल वगरा टाइप की थियरी जिया लाइट किस तरह बिंट होती है ग्रिविटेशन किस तरह काम करता है तो ये सारी चीज़े हम General Relativity से देख सकते हैं तो ये इसको समझने मदद मिलते है डार के अरजी को हम समझ सकते है ग्रिविटेशन वेब को समझ सकते है इस स्पेसक्राफ्स में भी मदद मिल सकते है कॉन्टम मेकेनिक्स को माइक्रोच की पिक लेवल पे भी समझने मदद मिल सकती क्योंकि सारे पार्टिकिल मिलके बड़े से क्वांटम सिंगल क्वांटम स्टेट में चले जाता है इसलिए सब सर्फेस मिनरल ऑन दे मून अनदर फ्लेनेटरी बाड़ी जहां पे टंपरिचर काफी कम होता है और बहुत से पार्टिक गैस की तरह बीहेव करते मैंने आपको बताया और इन में में पॉजिटिव आयन और फ्री इलेक्टरान गुमते रहते हैं और इससे जो निकुलेस का फ्यूजन भी कराया जा सकता है और हाईली इलेक्टरिसिटी की कंड़क्टिवटी रखता है ये मैगनेटिक और फिल्ड को रिस्पॉंड नहीं करते हैं लेकिन प्लाजमा करता है इनकी कोई फिक्स सेप और वाल्यूम नहीं होती गयास की तरह ही इसलिए इसको गयास का जाता है और ये काफी कम डेंस होते हैं सॉलिड और लिक्विट के तुलना में प्लाजमा जो है मोस्ट कॉमन फिलेंस मिक्तश से कौमन यां पलाजमा कोई जाता है यानि कि अधर स्टार्स के एक शटार सोच में पाया जाता है एक सरे बीमूटीं पॉल्सार सुपरने 0205 में भी पाया जाता है, plasma can be formed, ये कैसा बना जा सकता है, किसी heat को बहुत high temperature पे गरम करने पे इसको बना जा सकता है, noble prizes के बारे में देखते हैं, ये पिछले साल के noble prizes है, 2019, लेकिन इन्हों ने जो discoveries की हो काफी अच्छी है, तो इसलिए एक बार देखना इनको ज़रूरी है, तो physiology and medicine, तो अब आपको पहले चीज़े पता होना जाही कि जो noble prize होता है, पॉस्टो मसली मरने के बाद किसी को नहीं मिलता है, और हमारा ये जो noble prize है, वो किस किस शेतर में नहीं दिया जाता है, फेमस शेतर में तो maths में नहीं दिया जाता है, बायलोजी में नहीं दिया जाता ह ये फेमस शेत्र उसके लाब बहुत शेत्र पासबल है आर्ट्स वगरा हम भी नहीं दिया जाता है लेकिन हम बागी फेमस अदर जो शेत्र है पीस वगरा उनमें दिया जाता है न्यूज में क्यों है तो विलियम, केलिन, पीटर, रैटकलिफ, ग्रेग, सिमेज़ा ने मिलके फिजिलोजी एंड मेडिसिन का नूबल प्राइस वाया था फिजिलोजी एंड मेडिसिन, तो बाइलोजी के जो नूबल होते हैं, कई बार इस कटेगरी में आते हैं, कई बार कमेश्ट्री कटेगरी में आते हैं इन्होंने ये देखा था कि कैसे ऑक्सीजन का लेवल जब चेंज हो जाता है, तो हुमन के सेल किस तरीके से रिस्पॉंड करते हैं, किस तरीके से अडाप्ट करते हैं, किस तरीके से उनकी मसिनरी चेंज हो जाती है, और कब वो मर जाते हैं, सारी चीजे इन्होंने उस समय देखी थी और इन्होंने पायत है कि जब हमारे बाड़ी में ऑक्सीजन कम होता है तो हमारे किडिनी से इरित्रोपोर्टीन नाम का एक हार्मोन निकलता है ये क्या करता है कि इरित्रोपोर्टीन जब हमारे ब्लड में आ जाएगा तो हमारे बाड़ी में बहुत ज्यादा ज्यादा oxygen carry कर सके हैं, तो हम ज्यादा RBC बनाएंगे, तो भले बाहर oxygen कम होगा, तो हमारी बाड़ी में ज्यादा oxygen पहुँच पाएगा, भले बाहर oxygen कम हो, इसलिए जो लोग वो mountains पर जाते हैं, या mountain dwellers होते हैं, उनके blood में RBC का amount ज्यादा होता है, क्योंकि high mountains पे oxygen का amount कम होता है, तो उसको कम amount है, तो उसको और carry करने के लिए RBC ज्यादा लगेंगी, अब क्या इन्होंने, ये तो पहले से हमें पता थे, जी medical science में काफी सालों से लोग जानते हैं, इन् factor जिसको कहा जाता है, हिफ, तो हिफ जो है, वो क्या करता है, वो erythropoietine की जीन होती है, उसके आगे जाकर हिफ connect हो जाता है, और हिफ बहुत तीजी से ज्यादा amount में इसको generate कराता है, तीक है, तो इसको हम कह सकते हैं, हिफ जो है, सुपर प्रमोटर की तरह काम करता है, जो जीन के, जीन के expression को बढ़ाते हैं, regulate करते हैं, वो होते हैं, promoters, तो promoter जो की बहुत ज्यादा तीजी से बढ़ा दे हो जाएंगे, super promoters, तो यहाँ पर लिगा turbo charge कर देता है, turbo charge तो mechanical term है, तो इस super promoter की तरह काम करता है, तो फिर जब जायर से बात है oxygen वापस अच्छे से मिलने लगेगा, तो फिर हेफ का amount कम हो जागा, हेफ का amount कम हो जागा, तो EPU का amount भी कम हो जागा, और कुछ समय बात धिरे-दरे करके RBC मर जाएंगी, तो उतरे amount में पहले क्तरा RBC नहीं बनाएंगे, significance क्या हो जाता है, ऐसी study का, तो इससे self functioning समझने में हमें, काफी मदद मिलती है oxygen के level जो हैं, वो कई चीज़ों को determine करते हैं, पहले तो हमारे body में oxygen का level जो है, वो longevity को भी बताता है, कोई कितना लंबे समय ते जीवित रहेगा, aging के चीज़ों को समझा जा सकता है, तो हिफ का इस्तमाल काफी गया गया है, aging process को समझने के लिए, उसके लावा इसका दूसरा इस्तमाल सबसे favor, cancer biology में है, cancer में क्या होता है, cancer tissue जो होते हैं, जिनको हम tumors कहते हैं, तो tumor जो हैं, उनमें धेड़ सारी cells होती हैं, cells को क्या चाहिए, जिन्दा रहने के लिए oxygen चाहिए, और oxygen कहा से आता है, oxygen blood से आता है, तो धेड़ सारी capillary, यानि कि micro blood vessels बनाती है, micro blood vessels बनाके से आस पास के tissue से वो blood ले लेती हैं और oxygen ले ले लेती हैं, इसलिए और nutrients बनाती हैं, इसलिए आस पास के tissue मारने लगते हैं, cancer के tumor के presence के विजए से, तो इस से हमारे बाडी में नए blood vessels बनते हैं, किस तरीके से red blood cells बनते हैं, हमारा immune system कैसे काम करता है, वो भी oxygen dependent होता है, fetal और प्लेसेंटा डिवलप्मेंट को समझने भी भी मदद मिलती है और किस तरीके से कैंसर के ट्यूमर्स ग्रो करते हैं ऑक्सीजन सेंसिंग करते हुए कैंसर और अनीमिया के केसेज को सॉल भी किया जा सकता है क béled stiff को हम समझ जाएं तो जो इंझ जो जेशिस प्रॉसेज होता है जिससे ब्लेट विसल बनती है ट्यूमर में जो जेशिव मतलब सिंपल यहीं होता है निव ब्लेट बनती है लेकर ट्यूमर की जो angiogenesis होती है उसको अगर हम समझ लें हिफ के मदद से और हिफ का रोल भी जान जाएं तो हम cancer के treatment में एक और step आगे बढ़ सकते हैं chemistry का nobel prize तो यह मिला था 2019 का है तो john d good enough m stanley wittingham akira usino इनको मिला था इन्हों ने lithium ion batteries को develop किया था यह जो है यहां पर आ जाता है अब देखे शुरुआत में इन तीनों का independent role है विटिंगम ने 1970 में काम किया था इन्हों ने क्या किया था कि किसी battery में दो चीज़े होती है आपने देखा होगा कि दो nodes होती है एक को हम कहते हैं cathode और को कहते हैं cathode पे क्या होता है यहां पर oxidation होता है और cathode पे रिडक्शन होता है तो इसी के वज़े से दोनों में potential का difference होता है और electron जो है move कर सकते हैं इनके बीच में ऐसा ही होता है तो इन्होंने क्या क्या था titanium disulfide का cathode बना था और metallic lithium का anode बना था तो इन्होंने lithium का इस्तमाल यहां पर करना ही start कर दिया था और उसके बाद good enough ने 1980s में titanium disulfide को replace कर दिया था cobalt oxide से जिससे जो battery की potential है वो double हो गई थी अकीरा युसीनो ने क्या क्या था पहला commercial viable lithium-ion battery बनाई थी अभी तक जो भी lithium-ion बैटरी होती थी उसमें बहुत ज्यादा high energy store नहीं हो पाती थी तो इन्होंने 1991 पर commercial पर पहली lithium-ion battery बनाई थी इसमें इन्होंने lithium-ion को ही replace कर दिया था अभी तक दोनों में बाकी दोनों में lithium-ion common था लेकिन अब जो है वो lithium-ion इन्होंने हटा दिया उसके जिगा पर petroleum coke का इस्तेमाल किया और इन्होंने lithium-ion को कहां से लिया इन्होंने cobalt oxide cathode पर ही deposit कर दिया था liquid solution में भी lithium-ion होते हैं तो जो है अब यह petroleum coke पर जब हम potential charge देंगे तो वो automatically deposit हो जाते हैं lithium-ion तो यह एक advantage था जिससे हाई storage capacity मिलती है lithium-ion batteries की अगर हम बात करें तो यह एक टाइब की rechargeable battery है और यह बहुत से portable electronics में इस्तमाल होती है उसके अलाबा military aerospace application यह सारी चीज़े है electric car वगएर में भी इस्तमाल होती है advantage क्या है तो इनका light weight होती है कापी इनकी high energy density होती है निकि पर kg बहुत ज़्यादा energy store कर सकते हैं करीब एक kg battery में 150 watt hour की energy store कर सकते हैं lithium battery जो हैं वो 3.6 volt तक provide कर सकती है जो कि 3 गुना ज़्यादा है आम तर पे जो nickel के डिम बैटरी जिसके प काबले में rechargeable lithium ion battery जो है 5000 cycle या more रखती है निको 5000 या उससे ज्यादा बाहर charge कर सकते हैं वहीं पर जो पहले latest battery जो inverter battery जो होती थी या car वाली battery जो होती थी 500 से के करीब ही उनकी cycle होती थी चार से 500 यह काफी low maintenance होती है इन में आपको acid वगरा बदलना नहीं पड़ता है पानी भी साथ साइकलिंग भी नहीं करने पर साइकलिंग का मतलब होता है कि आप देरे देरे बैटरी आपके अच्छास काम नहीं करेगी तो आपको पहले पूरी battery discharge करनी होगी फिर से फूल चार्ज करनी होगी वह cycling भी नहीं करनी होगी साथ में memory effect भी नहीं होता है memory effect क्या होता है अगर किसी beard trimmer या इस टाइप के instrument जो की rechargeable हों torch वगएरा तो उन में लिखा रहता था कि जब battery आपकी fully discharge हो जाएगी उसके बाद ही आप उसको पूरा charge करा है नहीं तो उससे memory effect हो जागा for example nickel cadmium के साथ क्या होता था कि 50% charge ही है बचा और आप सोचे कि मैं उसको charge करके 100% कर द तक पहुँच क्यों कहेगी कि मैं पूरा खतम हो गया है उससे नीचे उसका charge गिरे गए नहीं तो यह उसमें memory effect हो जाता है lithium ion के साथ ऐसा नहीं आप phone जब चाहे charge लगा लेते हैं pull discharge के निक जोड़ते हैं तो lithium ion battery की low self discharge rate होती है अगर आप इस्तमाल नहीं कर रहे हैं आप ऐस से रख विद्यां तो यह पर मंद यह 1.5 से 2% का charge होता है और इनमें toxic cadmium नहीं होता है उसी तरीके से mercury भी नहीं होता है लेड भी नहीं होता है limitations क्या हो जाती है इनमें over heating के समस्या है यह तो आप phone इस्तेवाल करते होंगे तो जानते हैं और यह high voltage पर damage भी हो जाती है और बहुत बार इनमें आग भी लग जाती है सही voltage provide ना करने पर या other कोई इसमें अगर मालीजिए इनको जटका लग जाए इनको चोट पहुंच को गुशा दे तो फिर इनमें आग लग जाती है और यह अपने कई वीडियो में और यूज में देखा होगा प्लस हमें अलग से safety mechanism भी लगानी पड़ती है कि high voltage जा रहा हो internal pressure इसमें ना बिल्डर आपने देखा होगे यह battery swell कर जाती है तो अपने आप वो supply card देता है और battery को और device को further damage होने से बचा लेता है यह safety तो जिससे क्या होता है तो weight भी बढ़ जाएगा total machine का performance भी कई cases में कि मान लिजे कि अगर battery की अभी छमता है 20% भी छमता है लेकिन यह जो machine है वो कहे कि sensor की battery एकदम से खराब है तो इस type की भी दिक्कते आती है cost जो है थोड़ा ज़्यादा है nickel cadmium से 40% ज़्यादा है और वेट कम है और high energy density है तो यह cost कोई बड़ी बात नहीं लिथियम बैटरी इंडिया में हम देखें तो government ने लोग साह में बताए था कि इंडिया ने जो import करते थे 2016-18 से उससे हमारा import जो है वो अभी तक काफी more than triple हो के करीब हो गया है तो इंडियन manufacturer जो है जो devices बनाते हैं और assemble करते हैं वो ज्यादा तर चाइना जापान साउथ कूरिया से यह batteries मंगा रहे होते हैं उसके लावाने country से मंगाते हैं और यह सब को data important है नहीं step क्या लिए हैं Indian government ने तो union cabinet ने 2019 में एक program को प्रूब किया था जिसक लिए में battery बनाने की facility develop करेंगे क्योंकि जिस तरह की mobility हमारे country बढ़ेगी तो हम या तो बाहर से देड़ सारी battery बंगाने तुस्से अच्छा है हम अपनी country में ही battery बना ले इस तो ने commercialize किया था है कि indigenously developed lithium-ion battery technology को और उन्होंने ऐसी battery के commercialize करने के लिए 14 companies को technology transfer की थी उसी तर 80 solar power limited के साथ मिल के एक memorandum agreement sign किया है कि पहली इंडिया की lithium-ion battery project को ये इस्टेबलिस करें ये 2018 की बात है next है nobel prize in physics physics का nobel prize मिला था 2019 में जेम पीबल्स माइकल मेयर DDR Quilose को इनका contribution था कि evolution किस तरह हो रहा है universe का हुआ था और हो रहा है universe का किस तरही से evolution और साथिसाथ अर्थ का cosmos में क्या position है कहां पर अर्थ है तो इन सब के work को अगर हम मिला के summary देखें तो इनके work से पड़ता है कि ये दूर दूर तक observe कर रहे थे कई theoretical model से और practical observation से कि universe का expansion कैसा है और अर्थ की location उस relative relation में किस तरीके से change हो रही है तो इन्होंने बहुत सी चीज़ें जो देखी उससे इन्होंने सबसे पहले ये लोग ऐसे बने जो कि 1995 में इन्होंने discover किया था इसका प्लैनेट एक अईसा प्लैनेट यानि इस डिस्कावर किया था जो कि उलर टाइप स्टार के आस पस यूमन एर्थ लाइक लाइफ संभव भी होनी चाहिए ऐसे टाइप के स्टार क्योंकि यह बहुत ज्यादा विस्फोटक अवस्था में होते नहीं है प्रापर टाइप से हीट और लाइट जेनरेट करते होते हैं तो इसलिए माला जाता है कि सोलर टाइप जो स्टार होते हैं उनके आसपास लाइफ सम्मा होनी चाहिए तो यह लोग 1995 में इन्होंने सबसे पहले एक ऐसे प्लैनेट को हमारे सोलर सिस्टम के बाहर यानी एक जो प्लैनेट को डिस्कवर किया था जो की सोलर टाइप स्टार के चकर लगाता है और उसका नाब रखा था 51 पिगासी भी बाद अब धीरे धीरे करके टेलिस्कोप से स्पेस प्रोब से करते करते हमने अपने पूरे गैलेक्सी में at least 4000 इक्जो प्लैनेट को डिस्कवर कर रखा है तो यह हो जाता है इसका इंपॉर्टेंस यह हो जाएगा एक्जो प्लैनेट की अगर हम कभी हमें प्लैनेट पर मदद कर सकते हैं तो यह इस तरीके से यह पूरी बुकलेट खतम हो जाती है तो मिलते हैं आप से जो भी अगला लेक्ट चराएगा उसमें तब तक के लिए थैंक्यू और बेस्ट आफ लग जो भी मेंस दे रहे हैं इस साल उनको काफी बेस्ट आफ लग अच्छे से गा झाल